प्यारे साथियों, जैसा कि आप लोगों का Class 11th से First Terminal का एग्जाम यानी कि प्रथम शाब्दिक परीक्षा 2024 में होने जा रहा है, तो यह वीडियो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि प्यारे बच्चों अभी के इस वीडियो में ना हम लोग हिंदी का बिल्कुल 100% ओरिजिनल पेपर लेकर के आ चुके हैं और आप लोगों को सब्जेक्टिव के साथ में ऑब्जेक्टिव दोनों का आंसर की बताने वाले हैं। साथ में इसका पीडीएफ कहाँ से डाउनलोड करना है ये भी हम आपको सिखाएंगे। तो वीडियो आपके लिए काफ़ी खास होगा, वीडियो में बने रहिए। तो देखिए यहाँ पर टोटल आप लोगों को टाइम जो मिलेगा एक घंटा पंद्रह मिनट का, सॉरी तीस मिनट का टाइम रह जाएगा। टोटल सौ मार्क्स का एग्जाम होगा। और यहाँ पर देख लीजिएगा टोटल जो है इसमें एक से लेकर के ना साठ तक ऑब्जेक्टिव मिलेगा, जिसमें से कि पचास प्रश्नों का ही आप लोगों को जवाब देना होगा। तो प्यारे बच्चों चलिए आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर देखिएगा सबसे पहला नंबर जो प्रश्न आप लोगों से पूछा गया, ये प्रश्न आप लोगों से क्या बोला जा रहा है ध्यानपूर्वक यहाँ पर देख लीजिएगा, ठीक है ना। तो चलिए फटाफट से मैं आपको बताते चलूँ। सबसे पहला नंबर जो प्रश्न आपसे पूछा है ना, ये बोला कि पूस की रात कहानी के कहानीकार कौन है, ठीक है ना। तो बिल्कुल आप इसका राइट आंसर हमें कमेंट करना, तो मैं आपको बता दूं इसका बिल्कुल correct answer option number C हो जाएगा, यानी कि प्रेमचंद्र हो जाएगा। पहला का ऑप्शन नंबर सी नोट कर लेना है। दो नंबर क्वेश्चन है, मातृभाषा शीर्षक कविता किसकी रचना है, तो नोट कर लेना है। दो का right answer option number A हो जाएगा, ये हो जाएगा मैथिली शरण गुप्ता का, ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट होगा। तीन नंबर क्वेश्चन बोला गया कि मेरी वियतनाम यात्रा साहित्य की कौन सी विधा में है, तो नोट कर लेना है। तीन नंबर का ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, यानी कि यात्रा वृत्तांत में होगा, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट होगा। चार नंबर क्वेश्चन है, गांव के बच्चे की शिक्षा के शिक्षा लेखक का नाम क्या है, नाम लिखे, ठीक है ना। तो बिल्कुल चार का right answer option number C note कर लीजिएगा, कृष्ण कुमार हो जाएगा। आगे देखिएगा क्वेश्चन नंबर पाँच आप लोगों से बोला गया, कविता की परख पाठ के लेखक का नाम लिखिए, तो बिल्कुल याद रखिएगा पाँच का ऑप्शन सी होगा, यानी कि कृष्ण कुमार हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर छः बोला जा रहा है जो है ना, सिक्का बदल गया पाठ के लेखक का नाम लिखिए, तो याद रखिएगा छः का राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, यानी कि कृष्ण श्वेतर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर यहाँ पर आप लोग देख लीजिएगा, आपके सामने जो सात नंबर क्वेश्चन बोला जा रहा है ना, ये आपसे क्या बोला गया, गद्य का विकास किस काल में हुआ है, तो याद रखना है सात का ऑप्शन हो जाएगा आधुनिक काल में। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर आठ की ओर, बोला गया चलचित्र के रचनाकार कौन है, तो आठ नंबर का ऑप्शन ए हो जाएगा, यानी कि प्रेमचंद्र हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर नौ की ओर, कविता पद की कविता पद के कवि कौन है, तो नौ का राइट आंसर बी नोट कर लेना है, यानी कि सूरदास हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं दस नंबर प्रश्न की ओर, एक दीक्षांत भाषण की विधा क्या है, तो नोट करना है दस का राइट आंसर ऑप्शन नंबर बिल्कुल ये करेक्ट होगा, यानी कि निबंध हो जाएगा। अगली क्वेश्चन यहाँ पर देख लीजिएगा ग्यारह नंबर है, भारतेंदु हरिश्चंद्र की रचना इनमें से कौन होगा, तो आप ग्यारह का नोट करेंगे, ऑप्शन बिल्कुल सी करेक्ट होगा, यानी कि भारत की दुर्दशा, यानी ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा।
बारह नंबर की मेरी वियतनाम यात्रा के रचनाकार कौन है? तो याद रखना है बारह का right answer option number D होगा, भोला पासवान शास्त्री, यानी ऑप्शन नंबर बिल्कुल डी करेक्ट होगा। तेरह नंबर क्वेश्चन है, रामचंद्र शुक्ल की रचना कौन सी है? तो तेरह का राइट आंसर ऑप्शन हो जाएगा कविता की परख। चलिए आगे बढ़ते प्यारे बच्चों, अगर चैनल पे पहली बार आप लोग आए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना और नोटिफिकेशन को भी ऑल भी प्रेस कर लेना, क्योंकि आगे का जो भी आपका मंथली एग्जाम होगा, फिर इसके बाद सेकंड टर्मिनल होगा, फिर आपका फाइनल एग्जाम होगा इलेवेंथ का, तो सारा सारे एग्जाम में आपको इसी चैनल के माध्यम से हेल्प किया जाएगा। तो आप जरूर जुड़ जाना और आप लोग हमें इस नंबर पर एक बार मैसेज कर लेना, अंठानवे तीन सौ पचपन सोलह सात सौ दस पर आप आपको अपना नेम, जिला का नेम, class eleventh science arts जो भी सब्जेक्ट या कॉमर्स लिख करके आप हमें भेजना, हम आपको ग्रुप में ऐड कर देंगे। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर यहाँ पर देख लीजिएगा, आपसे जो बोला जा रहा है ना, क्वेश्चन बोला गया तेरह नंबर, रामचंद्र शुक्ल की रचना कौन सी है? तो तेरह का राइट आंसर ऑप्शन नंबर आपको ये नोट करना है, कविता की परख। क्वेश्चन नंबर चौदह बोला गया कि महात्मा कबीर किस धारा के कवि हैं? तो नोट कर लेना है चौदह का राइट आंसर ऑप्शन बिल्कुल एक करेक्ट होगा, राम भक्ति के। अगले क्वेश्चन यहाँ पर देख लीजिएगा, पंद्रह नंबर है, सहजो जना सहजो बाई के दीक्षा गुरु कौन है? तो नोट कर लेना है पंद्रह का ऑप्शन होगा रामानंद। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर सोलह है, विद्यापति किस भाषा के कवि हैं? सोलह का नोट करना है ऑप्शन सी मैथिली के, तो ऑप्शन नंबर सी करेक्ट होगा। चलिए प्यारे बच्चों आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट प्रश्न की ओर। अगली प्रश्न आप लोग यहाँ पर देख लीजिएगा, सत्रह नंबर है, मेकांग नदी कहाँ नदी कहाँ से निकलती है? तो सत्रह का ऑप्शन नंबर ये नोट करना है तिब्बत से। अगली क्वेश्चन यहाँ पर जो है अठारह नंबर है, अंतर्राष्ट्रीय बपन रही सकती जब तक राष्ट्रीयता का पूर्ण विकास ना हो, किसका कथन है? तो नोट कर लीजिएगा अठारह का ऑप्शन बी होगा, यानी कि भोला पासवान शास्त्री। आगे उन्नीस नंबर क्वेश्चन है, साहनी के साथ उसकी आंखों में तैर गए किसके लिए कहा गया? तो नोट कर लेना है उन्नीस का ऑप्शन बी होगा, यानी कि सेरा। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर बीस है, वियतनाम की मशहूर नदी कौन सी है? तो बीस का ऑप्शन नोट कर लेना है, बी बिल्कुल करेक्ट होगा, यानी कि मेकांग। आगे देख लीजिएगा इक्कीस नंबर है, साइकिलों का शहर कौन सा है? तो नोट कर लेना है इक्कीस का ऑप्शन होगा हानोई, हानोई हो जाएगा, तो ऑप्शन नंबर बिल्कुल आपको ए नंबर नोट कर लेना है। आगे बढ़ते हैं बाईस नंबर प्रश्न की ओर, हल्कू किस कहानी का पात्र है? तो बाईस नंबर का नोट करना है, ऑप्शन डी होगा, यानी कि ये जो है ना पूस की रात का पात्र हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी नोट कर लेना है। और तेईस नंबर है, बेजोड़ गायिका लता मंगेशकर के लेखक कौन है? तो नोट करना है तेईस का ऑप्शन नंबर सी करेक्ट होगा, यानी कि कुमार गंधर्व। अगली क्वेश्चन चौबीस है, आत्महत्या करके माँ जो ना माप संबंध करने की अपेक्षा युद्ध में स्वर्ग जितना जो ना स्वर्ग जितना उत्तम है। यह किसमें लिखा गया पंक्ति तो नोट करना है। चौबीस का राइट आंसर बी होगा। ये हो जाएगा आंखों देखा गदर, आंखों देखा गदर, ऑप्शन नंबर बी नोट करना है। अगले क्वेश्चन पच्चीस नंबर है, चलचित्र साहित्य की कौन सी विधा है? तो बिल्कुल पच्चीस का राइट आंसर ऑप्शन नंबर आप लोगों को सी नोट करना है, यानी कि यात्रा वृत्तांत हो जाएगा। अगली क्वेश्चन है छब्बीस नंबर, किस देश विभाजन पर आधारित गद्य पाठ का नाम क्या है? तो नोट कर लेना है, छब्बीस का ऑप्शन बी हो जाएगा, यानी कि सिक्का बदल गया। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सत्ताईस की ओर, एक दीक्षांत भाषण किसकी रचना है? तो सत्ताईस का राइट आंसर ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, हरीश्वर परसाई का, तो ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल यहाँ पर जो ना राइट होगा। आगे बढ़ते हैं अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन की ओर। अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन बोला गया, कुमार गंधर्व का जन्म किस राज्य में हुआ है? तो नोट कर लेना है, बिल्कुल राइट आंसर अट्ठाईस का ऑप्शन डी होगा, यानी कि कर्नाटक में। अगली क्वेश्चन नंबर उनतीस है, मामा पापा मामा पापा लौट लौट आए हैं किनके द्वारा लिखा गया है? तो बिल्कुल नोट कर लेना है, उनतीस का ऑप्शन सी होगा, लू सोन के द्वारा। अगली क्वेश्चन नंबर तीस है, पूस की रात किस प्रकार की कहानी है? तो नोट कर लेना है, राइट आंसर ऑप्शन ए बिल्कुल करेक्ट होगा, आशा आदर्शवादी। अगली क्वेश्चन देख लीजिए इकतीस है, पूस की रात कहानी में चित्रित हुआ है क्या? तो याद रखना है इकतीस का राइट आंसर ऑप्शन ए होगा, ये हो जाएगा कृषक श्रमिक का जो ना अभावग्रस्त जीवन, ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट होगा। बत्तीस है, पूस की रात कहानी का नायक फसल के जल जाने के बाद खुश होता है, क्यों खुश होता है? तो बत्तीस का बिल्कुल नोट कर लीजिएगा, ऑप्शन ए हो जाएगा जमींदार से मुआवजे मिलने पर, तो ऑप्शन बिल्कुल यहाँ पर जो ना ए नंबर करेक्ट हो जाएगा। तैंतीस नंबर क्वेश्चन को देखते हैं, ये बोला गया कि कविता की परख किस प्रकार का निबंध, तो तैंतीस का right answer option number B note कर लेना है, ये आपका हो जाएगा विचारात्मक। अगले क्वेश्चन नंबर चौंतीस है, कविता की परख से बीच जो ना विवेचित हुआ है क्या? तो आप नोट करेंगे चौंतीस का राइट आंसर डी होगा, इनमें से कोई नहीं। चलिए अगले क्वेश्चन पैंतीस को देख लेते हैं। बोला गया उपयुक्त उपमान का प्रयोग अनिवार्य होता है, क्यों होता है? तो नोट करना है पैंतीस का बिल्कुल ऑप्शन ए करेक्ट होगा, यानी कि कविता का उद्देश्य के जो है ना उद्देश्य के अनुरूप में, तो ऑप्शन ए बिल्कुल करेक्ट होगा। छत्तीस नंबर क्वेश्चन बोला गया कि आंसुओं की भंवर में ना जाने कहाँ के से विद्रोह उमड़ पड़ा, यह किसके किसके लिए संबंधित है? तो आप छत्तीस का नोट करेंगे, ऑप्शन बिल्कुल यहाँ पर जो है ना ए नंबर करेक्ट होगा, साहनी के द्वारा। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगले क्वेश्चन को यहाँ पर देख लीजिएगा। सैंतीस नंबर है, उत्तरी स्वप्न परी हरि क्रांति से किस नदी का चर, किस नदी की चर्चा हुई है? तो सैंतीस का ऑप्शन नंबर बी नोट कर लेना है, गंगा नदी का। क्वेश्चन नंबर अड़तीस को देख लीजिए, रेणु का दूसरा उपन्यास कौन था? तो नोट कर लेना है, अड़तीस का ऑप्शन नंबर ए होगा, धरती परी कथा, ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट होगा। उनचालीस नंबर क्वेश्चन है, गांव के बच्चों की शिक्षा पार्ट किस प्रकार का है? तो नोट कर लेना उनचालीस का बिल्कुल ऑप्शन नंबर सी करेक्ट होगा, यानी कि उपयुक्त दोनों हो जाएगा, है ना। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है चालीस नंबर की गांव के बच्चों की शिक्षा में किसकी जो ना बुनियादी शिक्षा से आवर अवधारणा का पर जो ना विचार हुआ है? तो बिल्कुल आप चालीस का नोट करेंगे, ऑप्शन एक करेक्ट होगा। चलिए पहले पीडीएफ हम लोग डाउनलोड करने के लिए सीख लेते हैं, सब्जेक्टिव प्लस ऑब्जेक्टिव दोनों का, फिर आपको सारे प्रश्नों का कंटिन्यू आंसर की जो ना हम बता देंगे इसी वीडियो में। तो प्यारे बच्चों आंसर की डाउनलोड करने के लिए सबसे पहले आप अपने फ़ोन में ना गूगल को ओपन कर लीजिए, उसके बाद सर्च बार के आइकन पे क्लिक कर लीजिए। और अभी आप लोग जिस चैनल पे वीडियो देख रहे हैं ना, चैनल का नाम है Mithun Study Centre, तो आप लोगों को चैनल का नाम Mithun Study Centre जो है ना सर्च कर लेना है गूगल में आकर के या फिर किसी भी क्रोम ब्राउजर में जा के सर्च करने के बाद देखिए आपके सामने जो है ना इस प्रकार से इंटरफेस ओपन हो जाएगा। अब आपको ज़्यादा कुछ नहीं करना है, ऊपर करिएगा तो फर्स्ट में ही Mithun Study Centre का ऑफिशियल वेबसाइट मिल जाएगा। मैं आपको जूम करके दिखा दे रहा हूँ, इस पर आपको क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद आपके सामने इस प्रकार से इंटरफेस ओपन होगा ना, तो आराम से स्क्रॉल डाउन करना है, नीचे चले आना है। नीचे आओगे तो Class 11th का सेशन आप लोगों को यहाँ पर देखने को जो है ना मिल जाएगा। देखो Class 11th है, Bihar board first terminal exam लिखा हुआ मिलेगा। यहाँ पर आपको क्लिक कर लेना, फर्स्ट वाले पर क्लिक करने के बाद पेज को नीचे की ओर खींच के रिफ्रेश कर लेना। पेज को कैसे कीजिए कीजिएगा, नीचे की ओर पेज को रिफ्रेश कर लीजिएगा खींच करके। इसके बाद ऊपर करिएगा ना तो आप चाहें तो डायरेक्ट यहाँ से डाउनलोड नाउ पे क्लिक करके पेपर को डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ पर देखिए डाउनलोड नाउ लिखा है, अगर नहीं करना है तो नीचे ही पहले व्हाट्सएप ग्रुप Telegram ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिएगा, ठीक है। ज्वाइन नाउ पे क्लिक करके दोनों ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिए। आप जल्दी से वीडियो को रोक करके फिर नीचे आना है तो ऑल सब्जेक्ट का पेपर करने मिलेगा। ये साइंस का सेशन है, फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी मैथ्स सारा इसमें मिल जाएगा, हिंदी इंग्लिश उर्दू एग्रीकल्चर सारा। इसके अलावा नीचे आएगा तो आर्ट्स का सेशन मिल जाएगा, इधर geography political science Hindi English history और इसके अलावा home science psychology economy sociology और जो है ना म्यूजिक और मैथिली उर्दू सारा मिलेगा। और कॉमर्स वाले बच्चों के लिए बिजनेस स्टडी अकाउंटेंसी इकोनॉमी सारा मिलेगा। तो फिलहाल चलिए हम लोग आगे बढ़। तो प्यारे बच्चों आप जो है ना किसी भी सेशन से फिलहाल इंग्लिश और हिंदी का और उर्दू का पेपर डाउनलोड कर सकते हैं। हम लोग चलिए यहाँ पर ना साइंस के सेशन से डाउनलोड कर लेते हैं। तो देख लीजिए साइंस के सेशन में हम लोग आते हैं, यहाँ देखिए इंग्लिश का है, इधर हिंदी का है। फिलहाल हम लोग इंग्लिश हिंदी का करते हैं। सामने डाउनलोड लिखा है, इस पर क्लिक करेंगे, पेज को रिफ्रेश कर लेंगे, फिर स्क्रॉल डाउन करके नीचे आएंगे। सत्ताईस जुलाई के सत्ताईस अगस्त के दिन आपका ये एग्जाम होने जा रहा है, ठीक है ना। तो इस प्रकार से नीचे आइएगा तो ऑब्जेक्टिव के सारे प्रश्नों का आंसर की मैं पहले ही डाल दिया हूँ। आप इसको अगर लिखना चाहें तो जस्ट लिख लीजिए। और सब्जेक्टिव में सारे प्रश्नों का शॉर्ट में जो दो मार्क्स वाला या फिर जो भी प्रश्न होगा सारे प्रश्नों का आंसर के हम यहाँ डालेंगे, और लॉन्ग में जो पाँच मार्क्स वाला होगा इन सभी का आंसर की मैं यहाँ डालूंगा, ठीक है ना। तो चलिए यहाँ से आकर के डाउनलोड आप लोग कर लीजिए प्यारे बच्चों। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर इकतालीस नंबर क्वेश्चन आपसे बोला गया कि प्रस्तुत रचना के लेखक की आ, किस पुस्तक से संकलित है। तो आप इकतालीस नंबर का नोट करेंगे, बिल्कुल यहाँ पर करेक्ट आंसर सी हो जाएगा, नोट करना है परसाई रचनावली। क्वेश्चन नंबर बयालीस है, आप अपोलो नाम से सूर्य किस देश में जाने जाते हैं? तो बिल्कुल बयालीस का नोट करेंगे, ऑप्शन डी होगा ग्रीस में, ग्रीस में हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी नोट कर लेना है। और तैंतालीस है कि सुबह दोपहर और संध्या में की जाने वाली सूर्य उपास सूर्योपासना में क्रम क्रमशः सूर्य की किस देवता का प्रतिनिधित्व माना गया है? तो तैंतालीस का ऑप्शन भी नोट कर लेना है, शिव को। अगली क्वेश्चन नंबर चौवालीस है, सूर्य की सात रथ पर सवार रहने वाले देवता किस ग्रंथ से माना गया है? तो बिल्कुल आप नोट करेंगे, ऑप्शन बिल्कुल यहाँ पर बी करेक्ट होगा, उपनिषद में। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर जो ना पैंतालीस है कि भोगे हुए दिन किस विधा की रचना है? तो आप पैंतालीस का ऑप्शन नंबर नोट करेंगे ना तो बिल्कुल बी करेक्ट होगा, लघु कथा। अगली क्वेश्चन नंबर छियालीस से भोगे हुए दिन कहानी का में चित्रण हुआ है क्या? तो आप छियालीस का नोट करेंगे, ऑप्शन बिल्कुल बी करेक्ट होगा, यानी कि आप नोट करेंगे ना तो ये हो जाएगा निम्न मध्यवर्गीय मुस्लिम परिवार की गरीबी। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन सैंतालीस नंबर बोला जा रहा है, पाठ के आधार पर बताएं कि शायर सम्मेलनों में किन्हें बुलाया जाता था। तो बिल्कुल सैंतालीस का right answer option number A note कर लेना है, जो ना गालिया गालिब को। अगली क्वेश्चन में अड़तालीस से प्रेमचंद्र का मूल नाम डैश डैश है, तो बिल्कुल याद रखना है, ऑप्शन ए करेक्ट होगा, धनपत राय उनका नाम है। अगली क्वेश्चन नंबर उनचास है कि जिंदगी को जिंदगी की जिंदगी की जिंदगी को हर कदम मंजिल है, इस मंजिल पर पहुंचने से पहले डैश डैश रुक जाती है। तो बिल्कुल आप उनचास का नोट करेंगे, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट होगा, कदम। क्वेश्चन नंबर यहाँ पर देखिए पचास है कि झांसी वाली रानी घोड़े घोड़े से डैश डैश लगने से गिर गिरने लगी, तो बिल्कुल याद रखिएगा ये गिरने लगी थी तलवार लगने से, ऑप्शन बी होगा। उनचास इक्यावन नंबर क्वेश्चन है, हल्कू की पत्नी का क्या नाम है? तो आप याद रखिएगा ऑप्शन बी होगा, मुन्नी नाम है। क्वेश्चन नंबर बावन है कि हल्कू ठंड से बचने के लिए बार बार क्या पीता था? तो नोट कर लेना है, वो जो है ना क्या पीता था, तो बिल्कुल यहाँ पर देख लीजिएगा चिलम पीता था, ऑप्शन नंबर होगा डी। तो लगभग पचास क्वेश्चन बनाना है, हम आपको ज़्यादा ही क्वेश्चन का आंसर बता दें तो आप नोट कर लीजिए। सब्जेक्टिव प्रश्न आप लोग यहाँ पर से देख सकते हैं, ये आपका जो है ना व्याख्या करने वाला है आठ नंबर का प्रश्न, इन सभी प्रश्नों का व्याख्या करना है किसी एक का, ठीक है ना, तो ये करना है। दो नंबर वाला प्रश्न है, इसमें से आपको मोहल्ले में लाइट वगैरह कट जाता है, उसके लिए आपको वार्ड पार्षद को एक पास एक पत्र लिखना है। और यहाँ तीन नंबर जो क्वेश्चन है इसमें इसका संक्षेपण करना है, संक्षेपण यानी शॉर्ट लिखना है। और आगे चार नंबर क्वेश्चन जो है इसमें आपको किन्हीं एक पर निबंध लिखना है, आतंकवाद, मेरा प्रिय मेरा प्रिय खेल, जीवन, ये आठ पाँच नंबर वाला होगा, कोई एक पर लिखना है। और ये पाँच नंबर क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किन्हीं चार लघु यानी दो नंबर वाला प्रश्न है, आपको किन्हीं चार प्रश्नों का ही जवाब इसमें से देना होगा। इसके अलावा हम लोग आगे बढ़ेंगे तो छः नंबर क्वेश्चन है, इनमें से किन्हीं तीन प्रश्नों का जवाब देना है, पाँच नंबर वाला यानी दस नंबर के लिए होगा। और सात नंबर प्रश्न है, इसमें से ये जो खाली स्थान है इन सभी को पूर्ति करना है, एक नंबर वाला प्रश्न है, पाँच नंबर आपको मिलेगा। और यहाँ पर जो है ना तीन नंबर यहाँ पर मुहावरा का अर्थ स्पष्ट करना है, ठीक है, इसका अर्थ स्पष्ट करेंगे तीन नंबर वाला क्वेश्चन यानी कि तीन नंबर वाला। तो इस प्रकार से हम सारे प्रश्नों सब्जेक्टिव आंसर के नेक्स्ट वीडियो में लेकर के आएंगे और जहाँ से Download करेंगे बताएं वहाँ से जाकर कर लीजिए। और आपको किस सब्जेक्ट का पेपर चाहिए कमेंट करिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।